हरे कृष्णा। आज का हमारा विषय है दुनिया में सर्वश्रेष्ठ मंत्र कौन सा है। तो इसके लिए हम एक छोटा सा उदाहरण लेते हैं। अगर समझो हम बस स्टैंड पे जाते हैं और बस स्टैंड पे जाकर हम देखते हैं तो अलग-अलग बसेस खड़ी होती है, लेकिन कलर उनका एक जैसा दिखता है। और हम ये नहीं सोच सकते कि कोई भी गाड़ी एक ही जगह पर जा सकती, सारी गाड़ियां एक ही जगह पर जाएगी, ऐसा हम नहीं कह सकते। तो हमें थोड़ा बारीकी से अगर हम देखेंगे तो उसके ऊपर नाम लिखे हुए रहते हैं कि कौन सी गाड़ी कहाँ पर जाने वाली है, तो उस हिसाब से उसका जो गंतव्य स्थान वो पता चलता है। तो उसी प्रकार भले ही वेदी, वेदों में अलग-अलग प्रकार के मंत्र हैं, भले ही हम ये सोचते कि शांति प्राप्त करने के लिए है, सिद्धि प्राप्त करने के लिए है, लेकिन हर एक का अलग-अलग गंतव्य स्थान है और हर एक के अलग-अलग पात्रता होती है। लेकिन इसकी कुछ अलग-अलग कंडीशंस है, इसकी कुछ, इसमें क्या पात्रता होनी चाहिए, इसके बारे में वेदों में वर्णन किया गया है कि कोई व्यक्ति अगर गायत्री मंत्र का जप करना चाहता है तो उसको यज्ञोपवीत दीक्षा लेना पड़ता है, जंगल में जाके रहना पड़ता है, मांसाहार का सेवन नहीं करना होता है, उसके बगैर उसको, उसको जीवन में अपने कभी प्याज लहसुन के बगैर रहना हो, रहना होता है और जंगल में जाकर गुरु के छत्र छाया में उसको तपस्या करना पड़ता है। तो ये जो बातें हैं, ये कंडीशंस फुलफिल होना चाहिए, तभी जाके हम उस मंत्र का पूरा फल प्राप्त कर सकते हैं। तो इस प्रकार से अलग-अलग अलग मंत्र है और अलग उसके फल है। लेकिन जो हरे कृष्ण महामंत्र है, इस महामंत्र के बारे में शास्त्रों में वर्णित किया, वर्णन किया है। ये जो कलिसंतरण उपनिषद है, जो ब्रह्मा जी और नारद जी के बीच का संवाद है, उसमें ब्रह्मा जी नारद जी को कहते हैं, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, इति षोडक्षर नाम नाम कलि कलश कल्मष नाशनम नातः परातरोपाय सर्ववेदेषु दृष्टित। तो यहाँ पर ब्रह्मा जी नारद जी को कहते हैं कि हे नारद जी, जो कली, कली के जो लोग हैं, जो पापी लोग हैं, कलमश, कली कलमश नाशनम, और इन पापों को नष्ट करने के लिए ये जो सोलह शब्दों का मंत्र है, इति षोडक्षर नामनम, इस मंत्र का अगर कोई जप करता है तो उसके सारे पाप नष्ट हो जाते हैं। न अतः परातर उपाय, इससे अच्छा और कोई उपाय नहीं है। सर्व वेदेषु दृष्टि, तो सारे वेदों को देखकर मैं कहता हूं। इस प्रकार ब्रह्मा जी नारद जी को बता रहे हैं। फिर बाद में जो नारद जी और वेदव्यास जी इनके बीच का संवाद है, इसमें कहते हैं कि हरे नाम हरे नाम हरे नामैव केवलम कलैव नास्तेव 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 गतिर अन्यथा। केवल हरि का नाम, केवल हरि का नाम, केवल हरि का नाम, इससे अच्छा और कोई उपाय नहीं है, और कोई उपाय नहीं है, और उपाय, कोई उपाय नहीं है। इस प्रकार वेदव्यास जी को नारद जी बता रहे हैं। तो श्री कृष्ण भगवान का जो ये जो मंत्र है, कृष्ण भगवान का जो मंत्र है, ये कोई इस भौतिक जगत का नहीं है, ये आध्यात्मिक जगत से आया हुआ है, गोलोक वृंदावन से आया हुआ है। और ये किस लिए है? ये मुक्ति, भगव कोई भी आत्मा जो होता है उसको पूरी तरह से मुक्ति प्राप्त करने के लिए मदद कर सकता है। बाकी जितने भी हमने मंत्र के बारे में सोचा है वो केवल भौतिक इच्छा को प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन मुक्ति प्राप्त करने के लिए नहीं होता। लेकिन इससे क्या होगा, हरे कृष्ण महामंत्र करने से मुक्ति प्राप्त होता है। अभी इस मंत्र में अगर हम देखेंगे तो इस मंत्र में सोलह नाम होते हैं भगवान के, जैसे Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. तो ये कितने हो गए? सोलह शब्द हो गए। और ये सोलह शब्दों का जैसे ही हम एक मंत्र का जप करते हैं तो उसी उसी वक्त सोलह नाम हमारे अकाउंट में क्रेडिट हो जाते हैं। लेकिन अगर हम ओम नमो भगवते वासुदेवाय कहेंगे तो उसमें वासुदेव केवल एक ही मंत्र का आ, मंत्र भगवान का नाम आता है। तो इसीलिए ये जो मंत्र है महामंत्र, हरे कृष्ण महामंत्र है, बहुत महत्वपूर्ण है, जिसके बारे में शंकर और पार्वती के बीच का संवाद बहुत महत्वपूर्ण है। तो एक बार पार्वती कहती है, पूछती है कि शिवजी आप, आप हमेशा किसका ध्यान करते हो? तो उस वक्त शिवजी बताते हैं, राम रामेति रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्र नामाभिषतुल्यम राम नाम वरानने। हे पार्वती, हे वरानने, ये जो मैं राम का नाम लेता हूं वो कैसे है? सहस्र नामाभिषतुल्यम। जो विष्णु के सहस्त्र नाम जो होते हैं उसके एक एक राम नाम लेने से ही विष्णु सहस्त्र नाम लेने का जो फल है उसी वक्त प्राप्त हो जाता है। अगर हम सोचेंगे विष्णु सहस्त्र नाम पढ़ने के लिए कितना समय लगता है? बीस मिनट कम से कम लगता है। बीस मिनट मतलब बारह सौ सेकंड होते हैं। और लेकिन जैसे हम राम बोल देंगे तो बारह सौ जो सेकंड में जो फल प्राप्त होने वाला है वो केवल दो सेकंड में प्राप्त हो जाता है। तो फिर आगे शिवजी पार्वती को कहते हैं, सहस्त्र नाम नाम पुण्या नाम त्रिरावृत्य तु यत् फलम एकावृत्य तु कृष्णस्य नामैकम तत्प्रयच्छति। तो आगे कहते हैं पार्वती, और एक बात ध्यान में रखना कि अगर तुमने कृष्ण का नाम एक बार लिया तो विष्णु के जो सहस्त्र नाम है उसकी तीन बार अगर आवृत्ति करते हो, त्रिर आवृत्य तु यत् फलम, जो तीन बार विष्णु सहस्त्र नाम पढ़ने के बाद जो फल मिलेगा वो केवल कृष्ण नाम बोलते ही तुम्हें फल मिल जाएगा। इसका मतलब क्या है कि अगर विष्णु सहस्त्र नाम तीन बार पढ़ना है तो कम से कम एक घंटा लगेगा।
और वो एक घंटा मतलब साठ मिनट, साठ मिनट मतलब छत्तीस सौ सेकंड। अगर हम इसको आ, इसको गिनेंगे तो हमें पता चलेगा केवल कृष्ण बोलने से ही हमें एक घंटे का पूरा फल केवल एक सेकंड दो सेकंड में मिल जाता है। तो इतना कृष्ण और राम के नाम में इतना महत्व है, ये शिवजी पार्वती को बता रहे हैं। तो इसीलिए शिवजी पार्वती जो है स्वयं अपना जो संवाद है एक दिव्य संवाद है और उसको हमारे जीवन में अपने अपनाना चाहिए, ये बहुत महत्वपूर्ण है। इसीलिए हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, इस मंत्र का हमें जप करना चाहिए। और यही मंत्र हमें आनंद में रख सकता है और यही हमें भगवान के धाम में लेकर जा सकता है। इतना इसका ये शक्तिशाली है। तो अगर कोई आपको शंका है, अगर कोई भी आपको सवाल अगर आपके मन में आते हैं तो हमारे जो नंबर है या हमारा जो ईमेल आईडी है उस पर आप संपर्क कर सकते हैं। हमारा जो नंबर है double nine two zero six double zero three double four. फिर से एक बार नंबर ध्यान में रखिए, double nine two zero six double zero three double four. और हमारा जो ईमेल आईडी है yugal prem dot R N S at the rate Gmail dot com, इस पर आप कभी भी संपर्क कर सकते हैं। हरे कृष्णा।